देश का मध्यवर्ती राज्य महराष्ट्र महराष्ट्र का वाशिम जिला विदर्भ एवं मराठवाडा को जोडने वाला ये जिला विकास से को सो दूर था नौ साल पहले एक भी राजमार्ग ना होने वाला महराष्ट्र का शायद ये पहला जिला होगा जहां एक भी किलोमीटर महामार्ग नहीं था वहां गत नौ सालों में विविद परियोजनाओं के अंतरगत 227 किलोमीटर के महामार्ग तयार कर इस जिले में विकास का नया अध्याय लिखा गया है सडके अगर अच्छी हों ट्राफिक जाम की समस्या से मुक्त हों तो व्यापारिक एवं आर्थिक संबंधों में लगातार वृद्धी होती है देश के साथ राजियों में भी विकास के पहिये दोडने लगते हैं सडक विकास के इसी फायदे को मद्दे नजर रखते हुए देश के मान्दमिय प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी इनके नेत्रित्तु में सडक विस्तार एवं विकास का एक नया अध्याय लिखा जा रहा है माननिय केंद्रिय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गटकरी जी इन्होंने राजमार्गों की गती बढ़ाते हुए दो राजियों को करीब लाने का कार्य किया है इसी श्रिंखला में महराष्ट राज्य के राष्टिय राजमार्ग एनेच 161 अकोला से तेलंगाना राज्य के संगा रेड़ी तक फोर लेन सड़क निर्मान कर दोनों राजियों के व्यापारिक संबंध अधिक मजबूत करने के दृष्टी में एक पहल की है देश का मध्यवर्ती राज्य महराष्ट एवं तेलंगाना राज्य को जोडने वाला यह राष्ट्य राजमार्ग क्रमांक 161 राष्ट को समर्पित होने जा रहा है यह मार्ग अकोला से शुरू होकर महराश्ट्र राज्य में अकोला, वाशिम, हिंगोली, नांदेड को जोड़ता है और तेलंगाना राज्य में दिगलूर, संगारेडी के साथ अपने जंक्षन पे समाप्त होता है इस सड़क का काम तीन पैकेज अंतरगत हुआ है हकोला से मेडशी, ये 47.70 किलोमीटर का पहला पैकेज है और जिसकी लागत 1285.51 करोड की है इस मार्ग पर 4 फ्लाइओवर, 10 अंडरपास, एवं 85 कलवर्ट्स है पैकेज दो अंतरगत, मेडशी से वाशिम तक 47.70 से 92.20 किलोमीटर सड़क निर्मान का समावेश है इस 44.50 किलोमीटर सड़क की लागत मूल्य 1394.09 करोड है तेरा बस शेल्टर का भी निर्मान इस मार्ग पर किया गया है 1.100 किलोमीटर का छे लेन रोड ओवर ब्रिज आरोबी वाशिम अकोला सेक्षिन में वाशिम केका तुमर के बीच जिससे वाशिम शेहर में यातायात की भीर कम हो जाएगी 15.92 किलोमीटर मालेगाउं टाउन और वाशिम सिटी बाइपास भी इस पैकेज में समाविष्ट है पांग्रे से वारंगा फाटा पैकेज शार के बीच वाली 41.65 किलोमीटर सडक का समावेश है जिसका लागत मूल्य 1041.51 करोड है इस पैकेज में कयादू नदी पर 141 मीटर का चार लेन का प्रमपुल है जिससे यातायात की भीर कम होगी कमनूरी एवं आखाडा बालापोर टाउन को 10.67 किलोमीटर का बाइपास यातायात समस्या से निजाद दिलाएगा NH 161, अकोला, नांदेड, संगारेड़ी के अलावा अन्य राज्य राजमार्गों और अन्य जिला सडकों को जोडने वाली महत्वपूर्ण लिंक रोड है NH 161 वाशिम जिले में माले गाउं के पास सम्रिधी महमार्ग एक्स्परसवे के इंटर लिंक को जोड़ा हुआ है यह राजमार्ग, अकोला, वाशिम, नांदेड, हिंगोली और कई शेहरों और महत्वपूर्ण स्थानों एवं पर्यटन स्थलों और धार्मिक स्थानों से कनेक्टिविटी प्रदान करता है जैसे शेगाओं में श्री संत गजानन महराज मंदिर, अकोला में शाहनूर किला, शिरपुर में अंतरिक्ष जैन मंदिर, ओंधा नागनाद, आठवाज जोतिरलिंग, संत नामदेव महराज संस्थान नरसी और नांदेड में स्थित, तखत सचखंड श्री हुजूर साहब गुर्द्वारा उनमें से कुछ हैं। जोडगा खुर्द, चिवरा, अमानी, साइखेडा आधी जगा के तालाबों का गहरी करण किया गया। 10 लाग क्यूबिक मीटर इस माध्यम से सडक काम के उप्योग में लाई गई। 1017 TCS पानी संचय में इस कारण बढ़होत्री हुई। जलक्षमता बढ़ गई। राज मार्क से करीब शहरों के नागरिकों की पानी की किल्लत दूर होगी। माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रित्त में देश विकास के नए आयाम स्थापित कर रहा है। देश की सडकें तेज एवं यातायात के दृष्टिकोंट से सुरक्षित हो। इस दिशा में समुचे देश में सडक निर्मान के माध्यम से राजियों की कनेक्टिविटी को अधिक सम्रिध किया जा रहा है। केंद्रिय सडक परिवन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गटकरीजी आधुनेक और उच्च गुणमत्ता वाली सडक निर्मान के कार्य को निरंतर आगे बढ़ा रहे हैं। आईए सडक निर्मान के इस मिशन में हम भी यात्री बने और देश को सम्रिध करें।